हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण प्रताप। तो आपके मन में सबसे बड़ा सवाल यही होगा कि यार प्लस टू के बाद क्या करें, Graduation के बाद क्या करें। बहुत बड़ा सवाल आपके मन में हमेशा रहता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से कि आपको जर्नलिज्म में यानी कि पत्रकारिता में कौन-कौन से career option है और आप क्या-क्या उससे बन सकते हैं। देखिए, अगर आपको चुनौतियाँपूर्ण और बहुत नए-नए ढंग खोजना, आपको अलग-अलग चीज़ों में रुचि है, तो आपके लिए पत्रकारिता बहुत ही ज़बरदस्त career option रहेगा। अगर आप नए-नए इवेंट्स में भाग लेना चाहते हो, अलग-अलग चीज़ों को देखना चाहते हो, रोज़ कुछ अगर नया सीखना चाहते हो, तो वो है पत्रकारिता। पत्रकार का मतलब क्या होता है या जर्नलिस्ट का मतलब ये होता है कि वो रोज़ हर रोज़ नया करता है, क्योंकि दूसरे दिन वो अखबार या न्यूज़पेपर में आने के बाद वो रद्दी बन जाता है। तो चलो दोस्तों, वीडियो को लेट ना करते हुए आपको बताएंगे कि आपके लिए career option क्या है। वैसे तो जर्नलिज्म से बहुत ज़्यादा career option है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम बन सकते हैं television and director and producer. इसमें आपको एमजीएमसी करना होगा। इसके बाद आप टेलीविज़न और डायरेक्ट में कर सकते हो। आप इसमें इंडिया में अगर आप बड़ा नाम देखोगे तो आपके पास मुक्ति मैसी है, प्रियंका देवश्री है। तो ये बहुत बड़े बड़े नाम है। आप डायरेक्शन में जा सकते हो, टीवी में जा सकते हो, मूवीज़ को डायरेक्ट कर सकते हो, प्रोड्यूसर बन सकते हो, और तो और आप मूवी कैसे बनती है ये। अगर हम दूसरे career option की बात करें तो हमारे पास दूसरा career option है साउंड डिज़ाइनिंग। दोस्तों, आपको लग रहा होगा कि ये नया कोर्स है, लेकिन ये नया कोर्स नहीं है, बहुत पुराना कोर्स है और इसमें ये भविष्य की सबसे ज़्यादा संभावनाएं इसमें नज़र आती है, क्योंकि गाने, फिल्म्स, शॉर्ट मूवीज़, अब तरह तरह के यूट्यूब्स कंटेंट आ रहे हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं उसके लिए म्यूज़िक, वीडियो के लिए म्यूज़िक, उसके जो बैकग्राउंड साउंड है वो चाहिए होता है। तो उसके कहाँ से जनरेट करते हैं, लेकिन जो साउंड डिज़ाइनर होते हैं वो उन्हें पता होता है कि कैसी साउंड देनी है, किस कब साउंड बढ़ानी है, कब कम करनी है। ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो साउंड डिज़ाइनर ही जानता है। साउंड डिज़ाइनर की अगर हम पैसे की बात करें यानी कि सैलरी कितनी मिल सकती है, तो आसानी से आपको शुरुआती में चालीस से पचास हज़ार मिल जाते हैं। और अगर आप उसके बाद एक्सपर्ट हो गए तो आप अपनी टोन को बेच सकते हैं किसी भी कंपनी को, किसी भी म्यूज़िक एल्बम को, तो इस पर एक शानदार करियर आप आसानी से बना सकते हैं। और इसके बाद बात करें वो है कंटेंट राइटर। तो कंटेंट राइटर से आप क्या कर सकते हो, आप कोई भी खबर लिखी जाती है, कोई प्रोग्राम है, धारावाहिक है, फिल्म है, यहाँ तक कि बड़ी बड़ी जो कंपनियाँ होती है उसके जो मीटिंग्स होती है उसके लिए भी कंटेंट लिखता है। तो वो कंटेंट कौन जनरेट करता है? यदि आपकी भाषा में अच्छी पकड़ है और आप बड़े बड़े नेताओं के भाषण देखोगे तो उसमें भी कंटेंट राइटर का बहुत बड़ा रोल होता है। सैलरी की बात करें तो यहाँ आसानी से आपको स्टार्टिंग में पंद्रह से बीस हज़ार मिल जाएंगे। इसके बाद जो दूसरा नंबर आता है वो आता है पब्लिक रिलेशन ऑफिसर का। आज की दुनिया में माना तो सब कुछ पब्लिक रिलेशंस के ऊपर निर्भर करता है कि आप कैसे क्लाइंट को अट्रैक्ट करते हो, कैसे कंपनी के लिए नए नए क्लाइंट ढूंढ के लाते हो। तो जो पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर होता है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किसी बड़ी कंपनी में, किसी फर्म में। अगर आप बात करें, अगर आपको चाहते हो कि नहीं मुझे सरकारी जॉब करनी है, तो विभिन्न सरकारों के पास अपने अपने पब्लिक रिलेशन ऑफिसर होते हैं। बहुत सारी सरकारें भर्तियाँ भी निकालती है। अगर मैं इसकी बात करूँ, हिमाचल प्रदेश सरकार हमेशा हर पर साल पब्लिक रिलेशन ऑफिसर की भर्ती निकालती है और हर एक सरकार के पास पब्लिक रिलेशन ऑफिसर होता है। अगर हम इसमें सैलरी की बात करें, सरकारी में आपको सैलरी आसानी से 40 से 1 लाख रुपए तक मिल जाएगी और दूसरे फर्म्स में भी आपको शुरुआती दौर में 30 से चालीस हज़ार आसानी से मिल सकते हैं। और आप देखते होंगे बड़े-बड़े बिजनेसमैन और बड़ी-बड़ी हस्तियाँ होती है, राजनेता होते हैं, उनके पास भी अपना पब्लिक रिलेशन ऑफिसर होता है कि ताकि वो अपनी बात आसानी से मीडिया तक रख सके, क्योंकि जो बड़ी-बड़ी हस्तियाँ हैं कई बार वो नर्वस हो जाती हैं मीडिया के सामने, तो इसलिए उनके पास अपना पब्लिक रिलेशन ऑफिसर होता है जो कि मीडिया से संवाद करता है और कभी-कभी तो जनता से भी संवाद करता है। तो आपने जितने भी बड़े बिजनेसमैन हैं, राजनेता हैं, उनके पास सबके पास अपना एक पब्लिक रिलेशन ऑफिसर है, तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा सैलरी मिलने के आसार रहते हैं। ये बहुत सुनहरा करियर है। चलिए दोस्तों, तो बात करते हैं डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट की। इसमें आपकी क्या भूमिका होने वाली है या क्या रहने वाली है, तो ये सभी आप बहुत अच्छे से जानते हो कि हमारे चारों ओर हर चीज़, हर वस्तुएँ, मार्केटिंग, ये सब डिजिटल हो चुका है। आप देखो कि बिज़नेस आज और आजकल डिजिटल है, आप एजुकेशन डिजिटल है, तो यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा शानदार करियर बना सकते हो। हर कंपनी, हर बड़े-बड़े फर्म्स, उन सभी लोगों को डिजिटल मार्केटिंग में जो एक्सपर्ट है उसकी ज़रूरत पड़ती है। इवन उन्हीं को नहीं, छोटे से छोटे काम को भी आपको डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ती है कि आपका यूट्यूब चैनल कैसे ग्रो कर रहा है। तो इसमें भी आसानी से आपको तीस से चालीस हज़ार रुपये देखने को मिल जाएगी। और तो और आपको बड़ी-बड़ी कंपनियाँ प्लेसमेंट आसानी से दे जाती है, जिसमें तकरीबन एक एल पी यू का जो सैलरी पैकेज था उसमें सात लाख आपको जो पर ईयर का सैलरी पैकेज मिला था। तो ये भी एक शानदार ऑप्शन होने वाला है। तो दोस्तों, अब बात करने वाले हैं हम पत्रकार की, जो कि आप अपने टीवी स्क्रीन्स पे, न्यूज़पेपर में हर जगह आपको नज़र आते हैं और आप भी चाहते हो कि आपके पास इतना ज़्यादा फेम हो, इतनी ज़्यादा प्रसिद्धि हो, आप को सभी लोग जाने, तो ये भी एक बहुत बड़ा करियर ऑप्शन है। टीवी जर्नलिज्म में अगर आप जाना चाहते हो तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। अगर आपने इंडिया के बड़े-बड़े नाम देखे होंगे जैसे राजीव सरदेसाई, रवीश कुमार, रजत शर्मा, सुधीर चौधरी, श्वेता सिंह, निधि रजदान, अंजना ओम कश्यप। अगर आपको भी लगता है कि आपके भी बड़े-बड़े नेताओं, लोगों, ब्यूरोक्रेट्स, इन लोगों के साथ संबंध हो और बहुत अच्छे से संबंध हो, आपको पूरी दुनिया जाने, तो आपके लिए ये पत्रकारिता बहुत बड़ा करियर होने वाला है। आप देखोगे कि किस तरीके से आपके जो है बड़े-बड़े नेताओं लोगों के साथ अच्छे रिलेशन होते हैं। और सैलरी की बात करें तो इंडिया में बहुत ज़्यादा अगर हम बात करें तो अर्नब गोस्वामी है जिसकी सैलरी एक से पाँच करोड़ के बीच है। अंजना ओम कश्यप की बात करें तो इन्हें पर मंथ तीन से चार लाख मिल जाते हैं। राजीव सरदेसाई है, पंद्रह से बीस लाख मिल जाते हैं। रवीश कुमार चार से पाँच लाख मिल जाते हैं। सुधीर कुमार चौधरी है, इन्हें भी तीन से चार लाख मिल जाते हैं। तो आसानी से आपको भी इसमें अच्छा करियर बना सकते हैं और आपको भी चार से पाँच लाख रुपए आसानी से मिल जाते हैं। तो अगर शुरुआती दौर पे है तो शायद आपको थोड़ी स्ट्रगल करना पड़े और लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये है कि आप बड़ी बड़ी घटनाओं को साक्षी होते हो, आप लाइव वहाँ होते हैं, चाहे वो किसी भी प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण समारोह हो, कोई बड़ा फ़ंक्शन हो, किसी दो देशों के बीच युद्ध चल रहा हो, उसको आप लाइव कवर कर रहे हो, तो आप देखोगे कि किताब के अंदर कितना जोश जज्बा पैदा हो जाता है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ पत्रकारिता न्यूज़ कवर करने में ही कर सकते हैं, आप साइंस में पत्रकारिता कर सकते हैं, नेचर में पत्रकारिता कर सकते हैं। आपने डॉर्चे के बहुत सारे एनवायरनमेंट प्रोग्राम देखे होंगे। तो ऐसा नहीं है कि साइंस पत्रकारिता सिर्फ न्यूज़ कलेक्ट करने में है। तो आसानी से आपको इसमें शुरुआती तौर पर तीस से चालीस हज़ार मिल जाते हैं अगर आपकी अच्छी जगह प्लेसमेंट होती है। इसके बाद दोस्तों बात करें वो है रेडियो जॉकीज़ की। इंडिया में एक दौर था, यानी कि इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में एक दौर था जब रेडियो ही सब कुछ होता था, और लेकिन आज भी लोगों के पास रेडियो है, वो आपका मनोरंजन करता है। उसके भी बड़े बड़े स्टार हैं, मैं आपको कुछ नाम गिना देता हूँ। इंडिया में जैसे आरजे प्रवीण हैं, आरजे नावेद है, आरजे आरजे साइमा है, जो आपके दिलों के चहेते हैं। तो अगर आप सैलरी की बात करें तो इसमें आपको शुरुआती दौर में बीस से तीस हज़ार, पंद्रह से बीस हज़ार मिल जाते हैं। और इसके बाद हम दूसरे लास्ट करियर ऑप्शन की बात करें तो वो है, वो है कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट। आज के दुनिया में हर लोगों को कम्युनिस्ट आपको जो है कम्युनिकेशन में स्किल होना पड़ेगा, यानी कि आप किस तरीके से अपनी बात को रखते हो। तो कई लोग इसमें बड़ा हेजिटेट करते हैं, तो उनके पास अपने कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट होते हैं। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ इसमें काफ़ी अच्छे सैलरी पैकेज में आपको देती है। इवन आप छोटी सी फर्म है या नेता लोग हैं, ये भी अपने पास अपना कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट रखते हैं। बड़ी बड़ी कंपनियाँ में तो सबसे बड़ा जो पद होता है वो कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट का होता है, जिसमें आपको आसानी से पाँच से चार लाख मिल जाते हैं। शुरुआती तौर पे अगर आपकी सैलरी की बात करें तो आपको चालीस से पचास हज़ार आसानी से यहाँ पे मिल सकते हैं। और इसके बाद हम बात करते हैं कॉलमनिस्ट की। आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में बहुत सारे लोग या बहुत सारे बड़े बड़े जो व्यक्ति है वो कॉलम लिखते हैं और आप पढ़ते हैं। आप अपनी अगर आप तैयारी कर रहे हो, सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, किसी और की तैयारी कर रहे हो, लेकिन फिर भी आप वो कॉलम पढ़ते हैं। आप बड़े बड़े न्यूज़पेपर में देखोगे जो वो कॉलम लिखते हैं तो आपको कभी कभी लगता है शायद मैं भी यहाँ लिखूँ। तो अगर आपने अपना वो सपने को साकार करना है तो आपको कॉलम लिखने पड़ेंगे। इसमें अगर मैं आपको बड़े नाम बता दूँ तो एम जी अकबर है, नीरजा चौधरी है, पुष्पेश पंत है, के एस तोमर है। इनके जो लेख है वो पूरे जनमानस को प्रभावित करते हैं। तो अब इसके बाद बात आती है कि दोस्तों हमें कहाँ से करना चाहिए।
या हमें पोस्ट Graduation या Graduation कहाँ से करनी चाहिए। तो इसमें सबसे बड़ा नाम आता है IIMC, Indian Institute of Mass Communication, Delhi. इसमें यहाँ पे आपको पत्रकारिता रेडियो में हो जाएगी, टेलीविज़न एंड पब्लिक रिलेशनशिप में हो जाएगी, हिंदी जर्नलिज्म में हो जाएगी। अपने आप में अगर आप आईआईएमसी का कैंपस देखोगे तो एक बहुत सुंदर बड़ा कैंपस है। और फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे एटी सतासी हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार और एक लाख साठ हज़ार यहाँ पे फ़ीस है। लेकिन इससे सबसे जो बड़ी बात है वो है आईआईएमसी का कैंपस। इसके अंदर जाने के बाद आपको ऐसा फील आता है, इसके मेस की बात करें या आप हॉस्टल की बात करें तो शायद ही कोई इतना सुंदर मेस या हॉस्टल होगा। दूसरा नाम है माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय। यहाँ से भी आप अपनी पत्रकारिता की पढ़ाई पूरी कर सकते हो। ये भारत का दूसरा तीसरा नंबर का को इंस्टीट्यूशन है। इसके बाद आप एशियन कॉलेज है चेन्नई में, आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद फिल्म एंड टेलीविज़न टेलीविज़न संस्थान है, अगर आप तो आप ये पुणे में है, आप एफटीआईआई से ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे बड़े बड़े टीवी एक्टर हस्तियाँ वो आती है, आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके बाद सैन जॉवियर है, वहाँ पे आप जा सकते हो। और अगर हम इसकी बात करें तो बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटी करवाती है, मैं एक दो नाम लूँगा, वो।
वो है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी। अगर पिछले बार के यहाँ के करियर वो पैकेज का बात करें तो सात से आठ लाख, अठारह लाख तक हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे जो जर्नलिज्म के स्टूडेंट को मिला है। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में आप मुझे मुझे बताइएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहिए, आपको पूरी जानकारी मौजूद रहेगी।